बुड इवनिंग एप्रिबड़ी आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल फैंटेसी अरीना में CSK और RR सिमिलर सी हालत रही है इनकी पिछले IPL में और फिर से आपके सामने पिछले साल लास्ट पॉट के लिए दोनों फाइट कर रहे थे और इस साल अभी तक डीसेंट चल रहा है देखते हैं क्या होता है आगास करते हैं इस वीडियो का सबसे पहले ओरिजिनल टेलिग्राम चैनल पे रहना भाई फेक वाले नाम बदल बदल के आपको लुबाने की कोशिश करेंगे तिरपंच वह नजार लोग हैं फैंटेसी अरीना लिखा हुआ दिख जाएगा और आर रजिस्टर ट्रेड मार्क दिख जाएगा जल्दी ही उनके अगेंश में कंप्लेइन होगी और बहुत बहुत कॉंग्राचुलेशन कल के लिए क्योंकि अगर आप सेकेंड इनिंग्स खेल रहे हो जो काफी लोग खेल रहे हैं काफी अच्छा गया सेकेंड निंग्स रहे हैं काफी लोगों का शिकरदवन जिन्होंने मतलब इंक्लेनेशन था अगर आपने हमारा ऑथर जो श्रेस ने आपको अपडेट कर रहा था अगर आप वह भी देख रहे हो यह पूरा आर्टेकल भी देख रहे हो तो आपको बहुत ही क्लियर कट यहां से आपको चोईस दिख गए थे जिसने भी ट्राई किया मतलब अगर धंक से उसने एक बार पढ़ लिया होगा उसको समझ आ गया होगा पहला मैच I don't think अच्छा गया होगा सबका तो पहले मैच के लिए माफी और दूसरा मैच के लिए कॉंग्राचुलेशन दोनों ही है और मेरा भी आपको रिजल दिख ज और Fantasy Arena Telegram पे बहुत सारे अपडेट चल रही है फ्री गिववे बहुत बड़ा हुआ और विनर्स अनौंस करने का टाइम आ रहा है तो शायद कल तक आपको सामने एक पोस्टर आएगा जिसमें हमने जो Fantasy अखाड़ा पे गिववे करा था जो हरशा भोगले से लोग मिलेंगे जो दो लोग सेलेक्ट हुएं उनकी आपको पूरी नाम के साथ कल अनौंस्मेंट आ जाएगी टेलिग्राम चैनल पे जुड़े रहना उसके लिए और एक गिववे आरा है फिर से टेलिग्राम पे तो वो भी जुड़े रहना बहुत ही इंट्रेसिंग चीज़ें हो रही है मिस मत कर ले ना खासकर फैंटेसी एरीन का टेलिग्राम चैनल यहाँ पे काफी चीज़ें जो आपको बताई जाती हैं वो इंपॉर्टन्ट हैं जो लोग रिकागनाईज करते हैं हाँ जिन लोग को सिर्फ अपने हिसाब से खेलना है वो ओविसली खेल सकते हैं कोई दिक्क देखोगे ना सेम पॉइंट्स दूनों जगे लाओ सेम बनाओ और एक बहुत कॉम्पेटिशन जेक करना आपको खुद बता जाएगा यह जो भाई ने लिखा है क्या है उसका मतलब तो भाई एक तो आईफोन लीग चल रही है देख लेना बल्लेवाजी पर बाकी शुरू करते हैं बारवा मैच है वानखेड़ी स्टेडियम में लास्ट रिवे कांसा तर होई चर्मा जो सबसे पहले से जवाब दिने तेश कुमार ने और ग्रेंट मैक्स फॉटिनाइन बॉल्स वह साही जवाब दिया जुगेश कुमार ने तो भाई कुमार भाईयों अगर आप अब आपना नाम देखना चाहते हैं यह बड़ा ही इंट्रेस्टिंग ट्रिविया है यह आपको बताना है कौन सा ऐसा CSK प्लेयर है जो अभी CSK में खेल रहा है लेकिन राइसान रोयल्स के लिए 2008 में जब वो IPL जीते थे आठ नौवाले सीजन में पहला IPL उस समय उसके ट अब देखते हैं टीम को क्या लगता है लेकिन अगर आते हैं तो इस ग्राउन पे रिकॉर्ड बेहद अच्छा है इनका और खासकर आरार इनकी पुरानी टीम है तो क्या पता हूं उनके उपर अल्रेटी उन्होंने नेट्स में बहुत प्राक्टिस किया होगा वो अड्वा चाहर के या तो ओवर खता हो जाए उनके आने से पहले या वो स्विंग खता हो जाए किसी भी तरह और यह एक चीज़ और नोटिस करी मैंने भी कि यह सेकंड इनिंग्स में ही जातर हुआ है तो अगर चाहर नहीं आउट करते तो सामसन ने पिशली बार सत्तर अन मनाये थे जब यह माच UAE में हो रहे थे तो वो इंपाक्ट क्रियेट कर सकता है लेकिन आज के लिए एक चीज़ जो मैं शुरुआत में आपके आपको मतलब मेरे प्रस्पेक्टिव से बताना चाहूँगा वो मेरे लिए है कि संजू सामसन आज 31% की क्याप्टेंसी वाइस फिर से किसकी जगे क्योंकि मोहीन अली सामकरन बहुत अच्छे से जच गए है टीम में फिर मोहीन अली सामकरन ड्वेन ब्रावो बहुत अच्छे से 5-2 प्लेस ही बहुत अच्छा गर रहे हैं कहां लाए होगे अभी मुझे नहीं लगता लाया सकता है ओवरॉल CSKA के अगें सोला का तो मतलब कितना बड़ा डिफरेंस है स्टार्क डिफरेंस है यह बताता है कि संजू साम से तीन माच के बाद कुछ फॉर्म टो डिप हुआ है वो आज हो या अगले माच में हो पता नहीं लेकिन यू नेवर नो टीम में जरूर रखेंगे फिर से मैं बता रहा हूँ क्लियर कर रहा हूँ यह चीज़ है हम रखेंगे मतलब आप जील वाली टीम में जरूर एक टीम में हटा के ट्राइगर सकते हो क्योंकि यही लग क्या पता आपको लॉजिक बेस पे आप तबाही मचा दो MSD को बहुत अची लगती है राजसान रोयल्स और बहुत रण मनाएं खासका उनतकत के अगेंश में और तीन लेफ्ट हैंडर्स हैं और लेफ्ट हैंडर्स की बॉलिंग बहुत पसंद है इनको शायद एक बॉलर से बस खत्रा है मुस्तफी जूर से थोड़ा से कम खेला है सबसे अगर देखोगे 70 बॉल पे 138 रन मना है और एक विकेट है एक ही बार आउट हो है 70 बॉल में बड़ी बात है जड़ेजा मुस्तफी जूर के अगेंश में चार आउट हो चुके हैं मिलर जड़ेजा के अगेंश में एक बार ही शायद आउट हो हैं ज्यादा एक बार बहुत तंग कर चुके हैं उन चार पर आउट कर चुके हैं तो यह कुछ स्टाट्स हैं जो आप आगे चलके और देखोगे बटलर को CSK बेड़ा बहुत पसंद है खासकर चेस करते वक्त उन्होंने बहुत अच्छा खेला है अवरेज है 72 का तो अब आते हैं थर्ड मैच ऑफ आईपेल जो हम आनालेसिस कर रहे हैं लगातार और बहुत कुछ काम आ रहा है तो एकदम सिमिलर है दोनों टीम्स का क्यूंकि दो साल यह नहीं खेली दी दो विन दो लॉस हैं CSK के भी राइस्तान के भी आपको CSK का आगे देखेगा और एकदम सिमिलर सिनारियो बाटिंग फर्स करते वक्त दोनों ने एक एक मैच जीता है बाटिंग सेकंड करते वक्त दोनों ने दो मैच हा रहे हैं सेम सेनारियो तो इससे कुछ नहीं निकलता बस यह आपको बताने के लिए लेकिन प्लेयर की तरफ देखोगे तो आप देखोगे देखो थर्ड मैच आफ आइपिल सामसंग फिर से आठ सामसंग 92 और सामसंग 17 तो इग्जाक्ली वहीं मतलब है बहुत रिस्की पे के हैं यह नब्बे भी बना सकते हैं और यह अंडर 10 भी आउट हो सकते हैं तीनों इनिंग में अंडर 20 और एक नब्बे ठीक है उसके साथ बटलर 21 बटलर 6 बटलर 23 तो बटलर भी उतना चाह नहीं कर पाए और उसके बाद अगर आप देखो तो उनतकत के विकेट्स हैं मौरिस के वि आप आंट मालो रख लेना तो अब जिसको रस्क लेना है वह अपना हिट और मीस वाले चौइस पर इसकता है सेफ प्ले प्लेड्स के लिए और जिनकी हाठ बीट जादा बढ़ जाती है अगर उनका प्लेड नहीं जलता है मैच हार जाते हैं उनके लिए है कि भाई लेके च और यह थर्ड मैच में देखो बस दिक्कत यह है आज के मैच में कि MSD अपने आपको बहुत नीचे बार्टिंग रख रहे हैं तो अगर वो नीचे ही रहते हैं तो पता ही लेकिन मेरे साफ से आज शायद वो प्रमोट हो जाए क्योंकि लेफ्ट हैंडस को अच्छा किलते हैं लेफ्ट हैं सीमर को और आरार के पास तीन है सकरिया मुस्तफीजूर और उनतकद तो MSD उपर आ सकते हैं तो यह जीएल में आपको बहुत काम आएगा स्मॉल लीग में क्योंकि आप आप नहीं कर रहे हैं पिछले मैचस में MSD उपर नहीं आए तो क्या बता वापस से ना आए लेकिन बड़ी लीग में एक टीम में जरूर यह चीज प्राय कर लेना ठीक है 79-75 एक मैच में फेल भी हैं ब्रावो हैं जिन्होंने ब्रावो तरीक मैच में विकेट है यह भी आपको यहां से दिख रहा है और अमबती राइडू एक मैच में 49-29 और दो मैच में फेलियर्स है इसमें एक है और उसमें थे ही नहीं हो तो कहने का मतलब है कि अगर आप overall देखोगे तो यही है जिसमें यहां की category में हेट और में सारे अमबती र तो आप छोड़ रहे हो तो ध्यान रखना ऐसा प्लेयर लेना जो कॉंपंसेट करते इनके पॉइंट और वो मुश्किल है तो यह ध्यान रखके इस प्लेयर को छोड़ना बैट्समें छोड़ना एक रिस्की गेम होगा मुंबई में खासकर वानखेडे में यह समझ के चलना तो मेरे हिसाब से अगर आप ले पाओ तो जरूर ले लेना बाकी आपकी मरसी रिस्की मैं जैसे मैं नेका है MSD अगर वो बैटिंग अप करने आते हैं तो जड़े जात ठीक ठाक से हैं जादा मैं पहले बोलूँगा आप MSD ट्राइए करना वानखेडे इस्पिनर्स के पाँच मैच बाद टोटल है 49 पेसर्स को और चार विकेट स्पिनर्स को समझ लो आप स्पिनर्स कहां से कहां जा रहे हैं अब वानखेडे के रिकॉर्डस पहुंचते हैं और यहां हमें दिख रहा है कि CS के बराबर है RR भी बराबर है एकदम कच्छा जिठा कॉपी पेसर्स का मैंने आपको कहानी बता दी मैं अब आपको आगे के रिकॉर्ड यह कहता है जो कुछ खास अच्छा नहीं है और इस साल गतो और खतरनाक चल रहा है पावपले का जो रिकॉर्ड है वो भी मैं आपको समराइज कर देता हूं नीचे ही ताकि आपका जाधा टाइम अब इस तो हमने तो बहुत मैंनत करी है इस सब चीज के बीचे तो अगर आप देखोगे पिछले 2019 से तो यह रिकॉर्ड है 80% सेकेंड इनिंग में पावपले में एक विकेट गिरा है और 75% टाइम मतलब हर 4 में से 3 माच में पहले इनिंग में गिरा है अब इस साल क्या लकसान हो सकता है लेकिन बागी चार माच में हम कुछ ना कुछ फाइदा जरूर इंपॉर्ड खास कर यह ग्रैंड लीग में काम आ सकता है आपका डेटा जहां बेक ओपनर मिस करके अपनी टीम बना सकते हो और यह बड़ी बात है क्योंकि ओपनर के क्रेडिट बहुत जाद पचपन माच खेलें सबसब जादा एक्सपिरियंस है इस ग्राउंड पे खेलने के लिए सीएस के की साइट से अमबिती राइडू पचपन माच में अगर आप डेटा देखो तो बीस का आवरेज है वही हिट और मिस वाले क्यूं है दो प्लेयर हिट और मिस हो रहा है सोड़ा सब बढ़ जाता है यह हमने नोटेस करा है जस फॉर इंफरमिशन राइट अगर आ जाते है न तो आप एक आट टीम में जरूर राइगर सकते हो क्योंकि थोड़ा अटैकिंग केलते हैं 20-25 पच्चे संट बना गए तो आपको कुछ पॉइंट से जाएंगे दोनी 26 स्वाफ डूप्लेसी 30 तो अब बात करें तो राइना सबसे उपर है उसके बाद है स्वाफ डूप्लेसी बॉलिंग से देखो के सबसे अच्छा ब्रावो ब्रावो भी मुंबई के लिए इस वज़े से उसके बाद हरी शंकर रिडी जो खिलाया नहीं चाहर है उसके बाद दीपक चाहर और पिछले माच में तबाही मचाई जिस वएसे और इंप्रूव हो गया उनका अवरेज फिर शाड़ लुठा को रर के लिए संजू सामसें 31 का अवरेज इसलिए मैं कहा था हिटर हमेस यह हिट हुए है इस ग्राउंड पर अभी तक 31 का आवरेज है तो आप इग्नोर नहीं कर सकते है जौस बटलर 32 का है और उसके बाद डेविड मिला 36 का है और शिवाम 26 बॉलिंग में देखोगे उनकत डिसेंट रहे हैं यहां पर क्रिस मॉरिस मस्ट से भी जादा बड़े वाले मस्ट पिक है आज और एंडुटाय जो खिलाए नहीं गए अभी त तो होता ही है अंबती राइडू एक बाफ फर्स बैटिंग में 62 एक बाफ सेकंड बैटिंग में 22 है और 23 लेकिन बागी परफोर्मेंस ज़रा एक बन अज़र डालो चार बॉल एक राइन आउट छे बॉल एक राइन आउट एक बाल जिरो एक बाल जिरो एक बाल जिरो एक तो बहुत ही unprotectable ही है Samson से भी जादा unprotectable Amati Raidu का record है NGD को पहली balling करते वग विकेट मिला है Thakur जी को second balling में तो हर बार विकेट मिला और पहली balling में भी दो माच छोड़के हर बार विकेट लेके गए है Dwayne Bravo, एक माच छोड़ो उसमें भी batting से run दे दी है performance दे दी है, बागे हर माच में विकेट है First balling करते वग गांट बांद के रख लो इस player को नहीं छोड़ना है और रख नहीं है, मतलब यह अच्छा कहलता है Same, चाहर का है, decent performance है पिछले माच में चाहर विकेट, मोही न ली तीन मैच खिलें, तीनों में इतना बड़ा impact rate किया 50 रन, 2 विकेट, 36 रन और 46 रन, 1 विकेट कितना जबरदस पिक है तीसरे नमबर बे बाइटिंग कर रहे हैं और ध्यान रखना है, जिनकी बाइटिंग काफी काम आएगी तो कुछ न कुछ करके आपको left-handers वहां मिल रहे हैं, आप यूज कर सकते हैं मोहीन अली को काफी और क्या बता आज आपको कृष्ण पागोसम दिख जाए लेकिन इतना चेंज सी है, इसके करे की नहीं, जितना मुझे बता है मोहीन अली ही balling कराएंगे और जरुवत बड़ी तो राइना से करवा लेंगे बढ़ला चेस करते वक्त 89 बना चुके हैं, संजू सैमसन हर इनिंग यहां पर अल्मोस्ट चेस करते हुए खेलिए 1.50, 2.30, 1.119 तो देख सकते हो आपके लिए यह मच बेटर रिस्की पिक हैं अगर आप कंपैर करो किस से हमती राइडो से ठीक है, उसके बाद क्रिस मॉरिस यहां पे पहली बालिंग करते वक दो बार खिलने, दोनों बार विकेट्स लिए और रियान पराग ठीक ठाक से परफॉमेंस है मिलर्ड सेगेंड बाटिंग करते वक अच्छे हो जाते हैं और वो बासट का स्कोर भी लास्ट मैच में उन्होंने करा उसके अलावा उनतकत का परफॉमेंस है फर्स बालिंग करते वक मुस्तफी जूर का है ठीक ठाक साहे सबका और ज्यादा कुछ अलग नहीं दिखेगा तो बस रॉबिन उतपपा यहां से अलग निकल के है बाकी सब जो उपर निकल के आया था थर्ड मैच ऑफ आई पील का अनालिसिस करते वक्त वही कुछ यहां निकल के आया हेड टूएट में देखोगे तो CSK बहुत आगे है लेकिन लाखरी पांच मैच में CSK आरार एकदम नेक टूनेक हैं 3-2 पे और हेड टूएट में भी राइना आगे 42 था ग्राउंड पर यहां होगे 29 MSD बढ़ गया 28 से 40 तो MSD को पसंद है बस उनको बैटिंग में अगर उपर आ गए तो GL वाली टीम आपकी तबाही मचा सकती है 5 दूपलेसी दोनों दरफ वराबर 30 वहां था अल्मोस 30 यहां पर है बहुत कंसिस्टेंट है डवेन बावो 65 जबरदस बाई और जड़ेजा भी थोड़ी बहुत बाटिंग कर चुके हैं 32 बालिंग साइट से देखोगे तो फिरसे डवेन बावो आगे हैं उसके बाद दीपक चाहर फिरसे स्ट्राइक रेट अच्छा है शारदुल ठाकूर भी अच्छे हैं और जड़े जाने भी ठीक ठाक किया है लेकिन ध्यान रगना है काफी मैचेस इन्होंने राजिसान या फिर चन्नाई में खेले हुए जिसमें पिच्छिस को थोड़ी हेल्प मिलती है स्पिनर पेसर का रिकॉर्ड मैंने बता दिया अगर आप मेरे से पहले दो भी पूछोगे तो शारदुल ब्रावो और चाहर ये टोटल तीन पिक हैं जो मैं बॉलिंग से लेने वाला हूँ एक औल्राउंडर मोहिन अली मेरी टीम में हमेशा रहेंगे आरार के लिए जॉस बटलर को से अच्छी लगती है मैंने उपर बता दिया सैमसन को नहीं अच्छी लगती ये भी उपर बता दिया है आखरी दो मैचेस जो हुए थे वो UAE में हुए थे जहां सन्जू सामसन चोहतर की पारी फाफ डूपलेसी की पारी थी और उस मैच में बहां पे तेवतिया ने विकेट लिये थे करन के साथ यहां जॉस बैटलर एक बार रन मना चुके हैं सत्तर का जो पिछले इनिंग पिछले साल हुआ था ठीक है तो एक बार हेट टू हेट का ज़र राइनिंग वाइज अनालिसिस देखो कि तो राइना का आपको दिखेगा खासकर फर्स बैटिंग करते वग कुछ ना कुछ करा है उन्होंने सेकंड बैटिंग करते वग भी एक 50 है फाब डू प्लेसी सेकंड बैटिंग करते वग 38-72 थोड़ी बहुत कैच भी ले ले लते हैं एमेजडी 31-33-75 नॉट आउट बहुत रहें इसलिए इनका आवरेज बहुत जादा है नीचे आते हैं अम्बदी राइडू सेकंड बाटिंग करते वग जैसे मैंने का इनका आवरेज थोड़ा बढ़ जाता है सेकंड बाटिंग करते हो 57 फर्स बाटिंग करते वग चारो कितनी बड़ी बात है और यह आपकी तरफ होना चाहिए मैंड में बताऊंगा लेकिन प्लेयर इंपोर्टन है खासकर दोनों तरफ ही अच्छी बॉलिंग करा रहा है हेड-to-head में भी दीपक चाहर भी विकेटलेस नहीं रहें यह एक इंट्रेसिंग चीज है और आप नीच चोहता है जो पिश्ली बार बनाया था उन्होंने और जो इसेकंड बैटिंग करते वग आउट हुए ना मोस्ली दीपक चाहर की वज़े से भी काफी दिक्कत रही है नीचे आ रहे हैं तो हमें एक बार तेवतिया के तीन विकेट दिख रहे हैं उन अतकत के थोड़े बहु और वैसे चार बार जो ओवराल देखोगे और मुस्तफी जूर ने भी इनको एक बार आउट किया है लेफ्ट हैंडर्स के अगेंज में आगर आप देखो डिसेंट सा है ज्यादा तबाही नीमचा रखी है जैसा हम एक्सपेक करते हैं फैप डूप्लेसी से सुरेश रायना इन्होंने भी मुस्तफी जूर को अराम से खिला है, उनतकत पे एक बार आउट होएं, मौरिस जो बाउन्स अर चार बार आउट हो चुके हैं तो रायना की दिक्कत ये बच्पन से रही है, उनको बाउन्स अरा जाते है हो, वो भू करेंगे, पुल करेंगे, आपेंगे सव गया है मोहिन अली मॉरिस से भी वो भी थोड़ा बहुत हो चुके मॉरिस मस्ट पिक है एक्टम गाड बांध के रख लो जीरो विकेट ले दो सो रन पढ़वा दे मुझे फरक नहीं वरता है रिकॉर्ड अनालिसिस जो बोलता है वो आपके सामने रखता हूं इसके बाद हम थ मुस्तफीजूर पर आउट हो चुके हैं काफी बार मुस्तफीजूर से दिक्कत रही है मेसडी को खास कर लेकिन उसके लावा उनतकत का दुवा भर दिया वाई 230 का स्राइक रेट और इवन मॉरिस कभी बहुत रन माने से एक बार आउट हो है रविंद जडेजा मुस्तफी की तरफ देखो तो ब्रावो ठाकूर रन मनाए हैं लेकिन विकेंट भी दिया लेकिन जडेजा ने इनको थोड़ा सा तंग कर रखा है ODIs और टेस्समाचेज में टेस्समाचेज तो बहुत अलग गेम हो गया T20 में कभी नहीं किया लेकिन ODI में थोड़ा सा तंग किया है ठ जडेजा को खेला है थोड़ा दो ब्रावो से दिक्कत रही है दीपक चाहर से रही है और जडेजा ठाकूर मैं इसमें पिच को देखते हूँए ठाकूर को ठोड़ा सा प्रेफरेंस उपर दूँगा तो मेरे टॉप 3 ब्रावो चाहर और ठाकोर आ रहे है मोहिन अली का कहानी अभी आप नए प्लेयर हैं और बाकी आपको पता है तो गौतम आ सकते हैं अगर गौतम नहीं भी आते हैं मेरे लिए मोहिन अली बहुत जरूरी है और सेम सेनारियो क्योंकि आप सामने देख रहे हो अगर यह शर्ष भी आते हैं नहीं भी आते भूल जाओ दूबे अगर खेलते हैं या वो भी नहीं खेलते तो मिलर और तेवित्य तो खेलेंगे तो दो लेफ्ट हैंडर तो हैं ये चारों को ट्रबल किससे हुआ है Chris Morris से तो Morris ही एक clear choice यहां से निकल के आ रहे है जो बहुत trouble दे सकते हैं मेरे लिए की small league की picks क्या निकल के आती है Morris 5-2 प्लेशी खास के chase करते वग balling से भी catches दे सकते है Mohin Ali ये अच्छी choice है Morris के साथ Mohin Ali बहुत अच्छी choice है क्योंकि मुझे लगता है balling और batting दोनों से contribution हो सकते है और butler एक अच्छी choice है chase करते है थोड़ा सा risk लेने का मन करता है जिसका वो Samson पे ले सकते है देखाए आपने record batting first करते हैं खास कर अच्छा करा हुए second में थोड़ा सा चाहार से दिक्कत है अगर दीपक चाहार को निकाल ले गए तो ये भी तबाई मचा सकते है तो ये ऐसे 5 choices हैं जिनके साथ आप खेल सकते हो और GL वाली MSD की choice हमेशा से रहेगी जो मैंने आप पहले बताया है तो स्क्वाड में अगर रितुराज को एक और मौका देना है जैसे टीम देती रहती है तो देगी नहीं तो यहां पर उतापा ट्राय हो सकते हैं और मुझे कोई चेंज जाता दिखनी ही रहा इस टीम में एंगीडी को शायद अभी टाइम लगेगा खिलाने में बैटिंग लाइनप बहुत सा बरदस्त है दीपक चाहर भी बड़े लंबे-लंबे हीट मारते हैं तो यह समझ के चलो कि CSK के पास बैटिंग लाइनप काफी नीचे तक है फैब डूप्रेसी अमबती राइडू को आप GL में ट्राइ करना चाहो कर सकते हो फैब डूप्रेसी जाता टीमों के स्मॉल लिंग में कैप्टन वाइस कैप्टन और मुहीन अली एक अच्छी चोईस है राइस्तान रॉयल्स के लिए मनन वोरा है अगर जैस्वाल को ट्राइ करना है कर सकती ही टीम अधरवाइस मनन वोरा डीसेंट लगें जब भी लगें लेकिन जल्दी इन पड़ गये हैं ऐसा देखा गया है पिछले पांच मैंच में एक एटी भी है जस फॉर इन फॉर्मेशन उसके बाद ये पूरी टीम है जिसमें मुझे भी नहीं लगता अभी अच्छा कर रहे हैं जोग भी कर रहे हैं संजु सैंसेंट कर स्मॉरिस जाथ टीम होगे होंगे स्मॉल लीग में तो बहुत अच्छा ऑप्शन है बटलर का सेकेंड बैटिंग करें कर सकते हो जो मैंने आपको लॉजिक्स पता है वही फैफ डूपलेसी एक अच्छे चॉइस है और सैंसन यह हैं अब आप देख रहे हैं यही वजह बाटिंग नीचे करते हैं अग पर बैटिंग लाइनप बन गई बाॉलिंग में चार बॉलर अभी सी इसके हैं जो भी टीम पहले बाॉलिंग करेगी मैं उसके ज्यादा बॉलर लेना चाहूंगा ऐसा मुझे लगता है तो उस हिसाब से करूँगा रोटेट अभी के लिए यह टीम दिख रही है टेलीग्र आपको यूज करना है दिमाग और मैचे सेलेक करने अगर आई पील नहीं तो कोई और ट्राइज जरू करो आपको समझाएगा जैसे मैं बता रहा हूं क्यों इंपॉर्टन है बॉलिंग लीग में अभी के लिए मौरिस अब्रावो कैप्टन माइस थाकूर भी अच्छी का इंवेश्मेंट होता है उससे पहले मैं एक जीता था इससे पहले लगाता और कंटिनूसली जीता था कल पहला दिन था जो पहले माच में काफी हा रहा था मैं पता नहीं आपका रेजल्ट कैसा किया पहले माच में लेकिन दूसरे माच में काफी कुछ कवर कर लिया था ज क्योंकि हम काफी confident थे शिकर्दवन को लेकि वाइस कैप्टन सी पे जिसने जाय पे बनाया जाय रिजर्ट से जो मैंने लिखा था वो भी ठीक था नहीं भी बनाया किसी और को भी बनाया अच्छा गया होगा क्योंकि काफी लोग रिशाब पंथ को सिर्फ बना के चल रहे थे वो पंथ हमने कुछ अलग ट्राय किया करने का ठीक है जस्ट फिर से reminder भाई फेक चैनल पर मत पहुंच जाना fantasy arena आर लिखा होगा और registered है 54,000 ही लोगें से जादा मिलें इससे कम दोनों ही fake हैं दियान रखना और description में जो link है उसी से आना fantasy arena सर्च करना और हमारे हाँ कोई फाल control हो सकता है किसी अप पर कोई game चल रहा है जैसे कल एक भाई ने live fantasy में तबाही मचा दियो और फिर वो बोलते है कि क्यों लोग regular fantasy खेलने live fantasy क्यों नहीं तो यह सब important चीज़ें बस share करता हूं या फिर कोई giveaway हो या हमाई तरफ से offer इन सब चीज़ें जान करें आपको fantasy arena telegram पर म मजे आपीच मेश्ड सम्ट WWE